jhabua शिकस्त के बाद बीजेपी का मंथन। नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News, आपके साथ मैं नम्रता बुंदेला। MP News के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। jhabua की जनता ने कांग्रेस को जहां दीपावली से पूर्व ही दिवाली का बड़ा तोहफा दे दिया है, तो वहीं अब बीजेपी नेताओं में हार के बाद मंथन शुरू हो गया है। जहां देखा जा रहा था कि जब jhabua उपचुनाव की तैयारियां चल रही थी तो बीजेपी के दिग्गज नेता भी तरह-तरह से चुनाव प्रचार कर रहे थे, jhabua में पहुंच रहे थे, तो वहीं कांग्रेस के दिग्गज नेता भी jhabua में पहुंचकर अपना चुनाव प्रचार जोर-शोर से कर रहे थे। लेकिन इस चुनाव प्रचार का जो अच्छा परिणाम है वो सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस को मिला है। सत्ताईस हजार वोटों से कांग्रेस की विजय हुई है। तो वहीं अब बीजेपी में मंथन का दौर शुरू हो गया है। हमारे संवाददाता शार्दुल राठौर इस वक्त हमसे जुड़े हैं। शार्दुल, हम आपसे जानना चाहेंगे कि बीजेपी में अब हार के बाद आखिर क्या रणनीति बन रही है और किस तरह से बीजेपी के नेता इन हार को लेकर मंथन कर रहे हैं, क्योंकि काफी दिनों से बीजेपी नेताओं द्वारा तैयारियां चल रही थी और बीजेपी को पूरी उम्मीद थी कि jhabua चुनाव वो जीत जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जहां कांग्रेस को भी ये विश्वास था कि jhabua जो परंपरागत सीट है कांग्रेस की, वो कांग्रेस के खाते में आई जाएगी और कांग्रेस का ये विश्वास सच साबित हुआ और jhabua सीट कांग्रेस के खाते में आ गई है। तो बीजेपी में अब किस तरह से मंथन किया जा रहा है?
बिल्कुल नम्रता, मैं बताना चाहूँगा कि जो jhabua में उपचुनाव के परिणाम आए वो दोनों ही पार्टी के लिए आश्चर्यजनक परिणाम है। जहां कांग्रेस इस जो वोट प्रतिशत है और वोट जीत सत्ताईस हज़ार वोटों से जो विजयी हुई है वो साठ साल बाद इतने वोट कांग्रेस ने पाए हैं, तो ये भी एक आश्चर्यजनक परिणाम है और इसको लेके कांग्रेस उत्साहित है। और दूसरी तरफ हम बीजेपी की बात करें तो बीजेपी को ये अंदाज़ा नहीं था कि परिणाम इस कदर बिगड़ेगा कि हार हार होना तो दूर की बात है, लेकिन सत्ताईस हज़ार वोटों से हारेगी अब बीजेपी का प्रत्याशी, ये एक सोचने वाली बात थी। तो जिस तरह से बीजेपी ने अपनी टीम को वहाँ पर चुनाव में, jhabua में उपचुनाव में लगाया था और कृष्ण मुरारी मोघे जो संगठन में बड़े महत्वपूर्ण पदों पर रह चुके हैं, जयपाल सिंह चावड़ा जो संगठन मंत्री हैं इंदौर के, इन लोगों की रणनीति के तहत jhabua उपचुनाव जीतने की कोशिश बीजेपी द्वारा की जा रही थी, लेकिन जो परिणाम सामने आया उसको देखकर यह लग रहा है कि जो रणनीति बनाई गई थी बीजेपी द्वारा वो पूरी तरीके से फेल हो चुकी है और इस परिणाम के बाद बीजेपी को आत्ममंथन करने की ज़रूरत महसूस हो रही है। जैसे ही परिणाम चुनाव के जब परिणाम घोषित हुए उसके बाद इंदौर में जो बड़े नेता हैं, शीर्ष नेतृत्व के मध्य प्रदेश में बीजेपी पे जो पद पे बैठे हैं, उन लोगों का जमावड़ा हुआ और उन्होंने एक गुप्त मीटिंग की और मीटिंग के अंदर इस हार के बाद जो मंथन की प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है। जिस दिन परिणाम घोषित हुए उस दिन जो मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, वो इंदौर में मौजूद थे और बीजेपी कार्यालय में उनकी जो jhabua उपचुनाव में पदाधिकारी थे बीजेपी के, जो चुनाव को चुनाव जीतने के लिए वहाँ पर डटे रहे चुनाव के दौरान, तो उन लोगों की आपस में मीटिंग हुई। मीटिंग के दौरान मंथन किया जा रहा है कि आखिर हार का कारण क्या रहा। दूसरी तरफ कांग्रेस को ये उम्मीद नहीं थी कि इतने सत्ताईस हज़ार वोटों से कांतिलाल भूरिया, जो हमेशा से jhabua अलीराजपुर जो निमाड़ क्षेत्र है, आदिवासी क्षेत्र है, वहाँ पर अपनी राजनीति की सक्रिय भूमिका निभाते आए हैं, वो वहाँ पर इतने ज़्यादा वोटों से विजयी होंगे, ये कांग्रेस को उम्मीद नहीं थी। हालांकि कांग्रेस ने भी अपनी पूरी कोशिश की थी कि चुनाव अपने पक्ष में आए, लेकिन जो परिणाम सामने आया वो परिणाम कांग्रेस को भी आश्चर्य में डालता है कि इतने अधिक वोटों से विजयी हुई। मतलब कांग्रेस एक तरह से कॉन्फिडेंट में आ चुकी है अब कि जो चुनाव के परिणाम है उस हिसाब से जो मध्य प्रदेश की जनता है वो अब कांग्रेस को सपोर्ट कर रही है। जो Kamalnath सरकार है, Kamalnath सरकार के जो कार्य हैं पिछले दिनों जो नवंबर 2018 में जो विधानसभा चुनाव हुए थे और Kamalnath सरकार बनी थी, उसके बाद से अब तक का जो रिकॉर्ड रहा है कांग्रेस सरकार का मध्य प्रदेश में, उसको पॉजिटिवली जनता ने लिया है और उसी का परिणाम है कि जो उपचुनाव है उसमें बम्पर वोटिंग के माध्यम से कांग्रेस प्रत्याशी कांतिलाल भूरिया को जिताया है। तो दूसरी ओर बात करें बीजेपी की, तो बीजेपी में जो मंथन है, मंथन के साथ साथ चिंता की बात भी है कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस जिस तरह से कमज़ोर पिछले विधानसभा चुनाव के दौरान साबित हुई थी, वही कमजोरी अब धीरे धीरे बढ़ती जा रही है और ये जो मध्य प्रदेश कांग्रेस बीजेपी के जो नेता हैं उनके लिए चिंता का विषय है। तो अब देखना होगा कि जो मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान, जिनका कहा जाता है कि जो जादू चलता था एक एक समय में मध्य प्रदेश में, वो जादू अब क्या कम हो रहा है, ये चिंता का विषय है। वहीं जो जो नेता हैं बीजेपी के, जो jhabua उपचुनाव के दौरान प्रचार प्रसार में शामिल हुए थे jhabua में और जिन्होंने कमाल सामान रखी थी जीत को लेकर, उनकी क्या रणनीति कहाँ फेल हुई है, कहाँ माइनस में गई है बीजेपी, अब इस पर मंथन किया जा रहा है और इस गड्ढे को भरने की कोशिश की जा रही है। लेकिन एक बात और यहाँ पर ये कही जा सकती है कि बीजेपी का जो क्रेज़ है लोगों में मध्य प्रदेश के, वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है और इसका कहीं ना कहीं कारण ये सामने आना आ रहा है कि जो बीजेपी के वर्तमान में जो नेता हैं और कार्यकर्ता हैं वो कहीं ना कहीं अब पार्टी से किनारा कर रहे हैं और पार्टी को मजबूत करने में अपनी कोशिशों को अब कम कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, तो शिवराज सिंह चौहान, जैसा कि शार्दुल ने बताया कि शिवराज सिंह चौहान का जादू चलता था मध्य प्रदेश में, अब ये जादू कम होता नजर आ रहा है या यूँ कहें कि धीरे धीरे खत्म होता नजर आ रहा है, क्योंकि मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हर जगह अपना जादू दिखाते नजर आते थे और कहीं ना कहीं जनता उनकी बातों में आती भी थी। लेकिन अब देखा जा रहा है कि मध्य प्रदेश की जनता के ऊपर से शिवराज सिंह चौहान का जादू धीरे धीरे कम होते होते खत्म सा होता जा रहा है, क्योंकि शिवराज सिंह चौहान देखा जा रहा था कि jhabua चुनाव प्रचार के दौरान काफी दिनों से वहां पर शिरकत कर रहे थे, jhabua में एक रात भी रुके थे, वहां पर उन्होंने आदिवासियों के साथ भोजन भी किया था, लेकिन ये सारी कोशिशें नाकाम साबित हुए हैं जब jhabua उपचुनाव का परिणाम आया और कांग्रेस के खाते में jhabua की विधानसभा की ये सीट चली गई है। लेकिन इसके साथ ही शार्दुल, एक सवाल और यहाँ पर सामने आता है कि काफी दिनों से देखा जा रहा था कि जब से मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव के बाद कांग्रेस की सत्ता आई है, तब से लेकर अब तक बीजेपी नेताओं द्वारा लगातार ये सवाल उठाए जा रहे थे, लगातार ये दावे और वादे किए जा रहे थे कि कांग्रेस की ये जो मध्य प्रदेश की सरकार है ये लूली लंगड़ी सरकार है और बहुत जल्द ये सरकार गिर जाएगी। लेकिन अब देखा गया कि जब jhabua विधानसभा का उपचुनाव हुआ तब भी कांग्रेस को ही यहाँ पर जीत हासिल हुई है। तो क्या ये देखा जाएगा कि अब jhabua जीतने के बाद कांग्रेस की सरकार को मजबूती मिल गई है और बीजेपी के नेताओं के तमाम वो दावे वो वादे फेल साबित हुए हैं?
बिल्कुल, जो दावे थे वो फेल साबित होंगे ही, क्योंकि जो Kamalnath सरकार ने उपचुनाव में जो परिणाम लाने के बाद जो साबित करा है अपने आप को कि हमारी सरकार मजबूत सरकार है, और लूली लंगड़ी का जो आरोप लगाया जा रहा था बीजेपी द्वारा, वो लूली लंगड़ी सरकार का आरोप नकारते हुए कांग्रेस ने अपने परिणामों से साबित कर दिया है कि प्रदेश की जनता कांग्रेस पर विश्वास कर रही है और आने वाले समय में जो सरकार की योजनाएं उसको अपनाकर प्रदेश की जनता सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलना चाह रही है। वहीं दूसरी ओर बात की जाए बीजेपी की, तो बीजेपी ने जो आरोप चुनाव से पहले कांग्रेस पर लगाए थे, अब शायद ऐसे आरोप सुनने को ना मिले। हालांकि बीजेपी अब रणनीति बना रही है कि किस तरह से कांग्रेस को कमज़ोर किया जाए यहाँ पर, लेकिन सबसे पहले उनके लिए बड़ी चिंता का विषय ये है कि मध्य प्रदेश में लगातार जो जनता का झुकाव है वो भाजपा से हटकर कांग्रेस की तरफ जा रहा है, उसको कैसे रोका जाए। इस इस मुद्दे पर कहीं ना कहीं जो शीर्ष नेतृत्व है मध्य प्रदेश में भाजपा का, वहाँ इस बात पे भी मंथन हो जा रहा हो, किया जा रहा है कि आ, क्या जो नेतृत्व है नेतृत्व को बदला जाए। इसी को लेकर पार्टी में उच्च स्तर पर भी कुछ विचार और मंथन किया जा रहा है। देखा जाए तो मध्य प्रदेश में जो संगठनात्मक ढांचा है भारतीय जनता पार्टी का, उसमें बड़े बदलाव की संभावनाएं देखी जा रही है। आने वाले समय में यह देखा जाएगा कि जो भाजपा के संगठन प्रभारी हैं और संगठन मंत्री हैं, उनसे लेकर मंडल अध्यक्ष तक का जो स्तर है, सभी के पद बदले जाएंगे, नए लोगों को मौका दिया जाएगा, पुराने लोगों को हटाया जाएगा, अनुभवी लोगों का इसमें इसमें शामिल किया जाएगा। तो जो एक कार्यकर्ता ने भी जो पार्टी से दूरी बनाई हुई है उसको भी जोड़ने की कोशिश की जाएगी। इस विषय पर अभी मंथन जारी है। और बात की जाए jhabua उपचुनाव की, तो यहाँ पर मध्य प्रदेश सरकार ने खुद जो पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है वो, कृष्ण मुरारी मोघे, रमेश मेंदोला इंदौर से जो विधायक हैं वो, इन लोगों ने कमान संभाली थी और ऐसा माना जा रहा था कि ये चुनाव जिताने में माहिर लोग माने जाते थे। इससे पहले जितने भी चुनाव हुए हैं इन लोगों की टीम ने जहाँ भी इनको काम सौंपा गया है अच्छे से चुनाव कराए हैं और अपने पार्टी के पक्ष में मतदान कराया है। लेकिन कांग्रेस की सरकार आने के बाद पहली बार ये देखा गया कि उल्टा वार पड़ा है बीजेपी के ऊपर। जितना कॉन्फिडेंट बीजेपी को था उत उस हिसाब से कुछ परिणाम सामने आया नहीं है। वहीं कांग्रेस अपनी सीट बचाने की जुगत में लगी थी, तो परिणाम जो थे वो जो आए हैं वो कांग्रेस का कॉन्फिडेंट बढ़ाने वाले आए हैं। Kamalnath इस परिणाम के बाद और भी ज़्यादा कॉन्फिडेंट में है, क्योंकि जो इनकी किनारे पर सरकार चल रही थी, बहु बहुमत के किनारे पर आने के बाद इन्होंने अपने सहयोगी दलों से सहयोग लेकर सरकार चला रहे थे और इसी कारण बीजेपी द्वारा हमेशा आरोप लगाया जा रहा था कि लूली लंगड़ी सरकार है, कभी भी गिर सकती है। लेकिन अब देखा जाए तो इस तरह की संभावनाओं से नकारा जा सकता है कि लूली लंगड़ी सरकार है और कभी भी सरकार अस्थिर हो सकती, गिर सकती है। हालांकि अभी भी जो मध्य प्रदेश सरकार चलाने के लिए बहुमत का जो आंकड़ा रहता है उसके बिल्कुल करीब ही है कांग्रेस की सरकार। लेकिन फिर भी ये माना जा रहा है कि Kamalnath जिस तरह से नेतृत्व अपना दिखा रहे हैं मध्य प्रदेश में सरकार चलाने को लेकर, वो आने वाले समय में इस सरकार को स्थिर सरकार के रूप में प्रस्तुत करेंगे।
जी बिल्कुल, तो अब जब jhabua विधानसभा का उपचुनाव हारने के बाद अब बीजेपी में जहां मंथन और रणनीति का दौर शुरू हो गया है, वहीं कांग्रेस को jhabua विधानसभा का उपचुनाव जीतने के बाद एक मजबूती मिल गई है, क्योंकि जहां कांग्रेस में भी विश्वास कम होता जा रहा था कि क्या वाकई में बीजेपी के ये दावे और वादे सरकार गिराने वाले सच साबित हो जाएंगे, तो वहीं अब कांग्रेस के इस विश्वास को भी जीत हासिल हो गई है। कांग्रेस सरकार को मजबूती मिल गई है मध्य प्रदेश में और बीजेपी के तमाम दावे और वादे फेल साबित होते जा रहे हैं। और अब देखने वाली बात होगी कि jhabua विधानसभा का उपचुनाव हारने के बाद बीजेपी नेता किस तरह से मंथन और क्या-क्या नई रणनीति बना पाते हैं और मध्य प्रदेश की जनता का फिर से विश्वास जीतने में किस कदर सफल हो पाते हैं, ये देखने वाली बात होगी। ताजा तरीन खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. नमस्कार।